पिछली वीडियो थी ना, तब मुझसे ना मेरा कैमरा स्टैंड टूट गया था, लेकिन मैंने कहा कि ये मेरा last vlog है। ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਹੀ ਨੋਟ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਪਿਆਰੀ ਅਸਮਾ ਗੋਡੇ ਗੋਡੇ ਮਿੱਟੀ ਚੜੀ ਆ ਤੇ ਕਹਿਣ ਡਈ ਕਿ ਨਵਾਂ कैमरा स्टैंड ਦਿੱਤਾ। एक हाथ भी बड़ी मुश्किल से ठीक हुआ था, फिर से मुझे कट लग गया। ਸੱਜ ਧੱਜ ਕੇ ਮਰਹਮ ਪੱਟੀ ਕਰਕੇ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲੀ ਆ। कैमरा स्टैंड है है बहुत ही ਭਾਰਾ ਵਾ ਨਾਸਪਿਟਾ। सदियों के बिछड़े अब मिले। काबली पुलाव की ही तैयारी हो रही है। काबली पुलाव या मोती पुलाव कहते हैं, पता नहीं ਕੀ ਇਹਨੂੰ ਕਹੀਦਾ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਸ਼ੈਫਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਹੋਣਾ। बर्फ़ लेने आई हूँ और मुझे बहुत सारे लोगों से बहुत कुछ सीखने को मिलता है। चुप हो जाती हूँ और उसको शो ये करवाती हूँ कि ਮੇਰੇ ਕੰਨ ਤੋਂ ਤਾਂ ਜੂੰ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਰੇਂਗਦੀ, ਬੋਲੀ ਜਾਓ जो करना तो करते रहो। तो ये केक बना के ना ऊपर चॉकलेट की कोटिंग की है और फिर ऊपर नारियल की कोटिंग की है। ਦੋਨੇ ਪਤੀਸੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਹੁਣ ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਕਾਰਟੂਨ ਵੇਖਣ ਡਿਆ। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो शुरू करते हैं एक और मज़ेदार सा इंटरेस्टिंग सा Vlog। ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਮੂਡ ਨਹੀਂ ਸੀ Vlog ਬਣਾਉਣ ਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਅਦਦ ਨਾ ਹੱਡ ਹਰਾਮ ਦੀ ਨਾਨੀ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਵੜੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਨਾ Vlog ਬਣਾਉਣ ਤੋਂ ਨਾ ਮਨਾ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ। लेकिन मैंने कहा कि ये मेरा last vlog है, रमज़ान का आखिरी Vlog है, ये मैंने बनाना ही बनाना है और अपलोड भी करना है। तू जो करना ਤੇ ਕਰ ਲਾ, ਹੱਡ ਹਰਾਮ ਦੀ ਨਾਨੀ है। तो अभी मैं छत पे ना ये कपड़े उतारने आई हूँ। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸੋਚਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਹਾਏ ਬਾਜੀ ਹਜੇ ਤੱਕ ਰਜ਼ਾਈ ਤੇ ਕੰਫਰਟਰ ਲੈਂਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਭਲਾ ਪਾਗਲ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਲਾਂਗੀ, मैं ਆਪਦੇ ਪਿੱਤ ਕਢਵਾਣੀ है। एक्चुअली मैंने ना हवा लगवानी थी अच्छे से, मैंने कहा धूप लगवा के फिर ही इनको संभालूंगी, क्योंकि मैंने ऊपर कबर्ड में रखना है, तो इससे पहले अच्छे से मैंने कहा धूप लग जाए। ये जो मैंने ब्रेड के गुलाब जामुन की रेसिपी आपके साथ शेयर की थी ना अपनी कुकिंग के चैनल पे, तो आप लोगों ने देखी नहीं, इतनी मेहनत से ये मैंने बनाई थी। अच्छा, इस रेसिपी में एक्चुअली बताना ये चाह रही थी कि मैंने कैमरा स्टैंड जो है वो नया लिया है, क्योंकि गुलाब जामुनों से ये पिछली वीडियो थी ना, तब मुझसे ना मेरा कैमरा स्टैंड टूट गया था, तो फिर मैं बड़ी मुश्किल ਨਾਲ रेसिपी शूट की थी, तो मैं बड़ी दुखी ਸੀ, ਹਾਏ ਮੈਂ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰਾਂ, ਕਿਵੇਂ रेसिपी शूट ਕਰਿਆ ਕਰਾਂਗੀ। तो ये भाई ने ना मुझे गिफ्ट किया और ये नया नहीं है लेकिन मेरे लिए नया है। ये भाई का कैमरा स्टैंड है, है बहुत ही ਭਾਰਾ ਵਾ ਨਾਸਪਿਟਾ और काफ़ी मजबूत भी है। तो मैं भाई को कह रही थी कि पाँच हज़ार का मेरा कैमरा स्टैंड आएगा, ਮੈਨੂੰ ਨਵਾਂ ਲਿਆ ਦੇ। तो भाई ने पता किया ना आठ हज़ार का कैमरा स्टैंड था, तो उसने मुझे फिर अपने वाला दे दिया। एक्चुअली ये जो कैमरा स्टैंड है ना, जो भाई ने मुझे गिफ्ट किया, ये मूवीज़ वगैरह बनाने के लिए तब यूज़ होता है, या मूवी बनानी है या ड्रामे शरामे बना हैं ना। और ये बॉक्स में पड़ा हुआ था ऊपर स्टोर रूम में, तो भाई ने निकाल के ना फिर मुझे ला दिया। डस्ट वगैरह पड़ी हुई है, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਹੀ ਨੋਟ ਕਰਦੀ ਆ ਕਿ ਪਿਆਰੀ ਅਸਮਾ ਗੋਡੇ ਗੋਡੇ ਮਿੱਟੀ ਚੜੀ ਆ ਤੇ ਕਹਿਣ ਡਈ ਕਿ ਨਵਾਂ कैमरा स्टैंड ਦਿੱਤਾ। तो पड़ा पड़ा एक्चुअली डस्टी हुआ पड़ा है, उसने वैसे इतना यूज़ नहीं किया, एक दो बार शायद यूज़ किया हो, लेकिन वैसे का वैसा ही पड़ा। ਹੁਣ ਇਹੀ कैमरा स्टैंड ਵੀਹ ਹਜ਼ਾਰ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਦਾ। मैं सुन के हैरान ਤੇ ਦਿਲ ਫੜ ਕੇ परेशान कि भाई ने ये बड़ा अच्छा काम किया कि मुझे इतना मजबूत सा कैमरा स्टैंड दिया। ਤੇ ਗੁਲਾਬ ਜਾਮਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਚਾਸ਼ਨੀ 'ਚ ਭੇਂ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰਾ ਸੌਫਟ ਹੋ ਜਾਓ।
इसकी फ़ाइनल लुक अभी रेडी करनी थी। तो भाई कह रहा था अब इसी खुशी में ना मुझे फ्राइज़ बना कर दो, तुम्हें कैमरा स्टैंड नहीं गिफ्ट किया। मैंने भी दिल में सोचा कि ਅੱਠ ਹਜ਼ਾਰ ਭਰਨਾ ਪੈਣਾ ਸੀ ਤੇ ਸੌ ਰੁਪਏ ਦੇ ਫਰਾइज़ नहीं खवा सकती। फिर मैंने बड़ी रीझों से ना भाई को फ्राइज़ बना के दी और साथ साथ अपनी रेसिपी शूट कर रही थी गुलाब जामुनों की। आज वैसे ट्यूसडे है, लेकिन ये वाला सीन ना फ्राइडे का है। फ्राइडे को हम हम लोग ना सुबह सुबह मामा की कब्र पे दुआ के लिए गए थे, क्योंकि ईद के दिन है ना, तो शाम टाइम वैसे ही रश शुरू हो जाता है, रोड्स ऐसे फुल हुई होती हैं ਜਿੱਦਾਂ ਫ੍ਰੀ ਦਾ ਮਾਲ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਲੱਗਾ ਹੁੰਦਾ। तो भाई कह रहे थे सुबह फर्स्ट टाइम ही जाएंगे, तो हम लोग सारे ही जा रहे हैं, भाभियाँ भी भाई भी। सुबह सुबह ना वैसे इंसान को ना निकलना चाहिए वॉक वगैरह के लिए ना, इतना प्यारा मौसम था ना। और इस प्यारी सी सुबह को एंजॉय करने के लिए ना मैंने और भाभी ने ना थोड़ा सा मिरर नीचे कर लिया था। एक्चुअली हम लोगों की ना बहुत बुरी आदत बनी हुई है, हम लोग सुबह सुबह उठते नहीं हैं। वैसे उठना चाहिए, बाहर वॉक के लिए जाना चाहिए। अगर उठ भी जाए ना, मतलब बाहर नहीं निकलते, वॉक वगैरह के लिए नहीं जाते। अब रमज़ान है ना, नमाज़ रोज़ा करके सो जाते हैं और दोपहर में उठते हैं। मेरे बाबा ये है कि माशाअल्लाह मस्जिद में नमाज़ पढ़ने जाते हैं ना, वो उठे होते हैं। एक हाथ अभी बड़ी मुश्किल से ठीक हुआ था, फिर से मुझे कट लग गया। ब्लेंडर धो रही थी ना, शीशे का था ना, वो हाथ से छूट गया, स्लिप हो गया। मैंने अपनी तरफ से कोशिश की ना बचाने की, तो वो हाथ भी लग गया, लेकिन नास पिटा नहीं बचिया। कहता मम्मी ਟੁੱਟ ਕੇ ਛੱਡਾਂਗਾ ਤੇ ਤੇਰੇ ਹੱਥ ਤੇ ਲੱਗਾਂਗਾ। आप भी सोच रहे होंगे कि मैं ਸਜ ਧਜ ਕੇ मरहम पट्टी करके ਕਿੱਥੇ ਚੱਲੀ ਹਾਂ। एक्चुअली बड़ी भाभी की तरफ आज इफ्तारी थी, तो वहीं पे हम लोग जाने लगे हैं। लेकिन मैंने ड्रेस ही चेंज किया, एक दिन पहले जो पहना था वही पहने रखा, साफ़ ही ਸੀ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਉਂ ਚੇਂਜ ਕਰਾਂ, ਨਾਲ ਵਾਲੇ ਘਰ ਤਾਂ ਜਾਣਾ ਵਾ। भाई भाभी ना अभी रेडी हो रहे थे, तो मैंने बाबा को कहा कि हम लोग चलते हैं तब तक। तो मैं और बाबा जा रहे हैं। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ज़रा ਟਾਈਮ ਲਾਣਾ, ਮੈਨੂੰ ज़रा ज़्यादा ਜਲਦੀ ਸੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪੂਰਾ ਹੈਲਪ ਸ਼ੈਲਪ ਵੀ ਕਰਵਾ ਦਾਂਗੀ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਅੰਗੂਠੇ 'ਤੇ ਮੈਂ ਪੱਟੀ ਬੰਨੀ ਸੀ। ਸ਼ਾਮੂ ਕਾਕਾ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਬੜਾ ਹੀ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, जैसे कि सदियों के बिछड़े अब मिले। ਤੇ ਹਰ ਦफ़ਾ ਹੀ ਵੈਸੇ ਇੱਦਾਂ ਕਰਦਾ ਵਾ। इफ्तारी में ना और भी आइटम्स होते हैं, तो फिर खाने को इतना दिल नहीं करता। हमने बड़ी भाभी को यही कहा था कि आपने जस्ट एक डिश बनानी है, या राइस बना लें या फिर सालन रोटी बना लें। तो भाभी कह रही थी चलो राइस बना लेते हैं। तो ये काबली पुलाव की ही तैयारी हो रही है। काबली पुलाव या मोती पुलाव कहते हैं, पता नहीं ਕੀ ਇਹਨੂੰ ਕਹੀਦਾ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਸ਼ੈਫਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਹੋਣਾ। तो ये राइस भी भिगो कर रखे हैं और साथ ये मोती भी फ्राई हो रहे हैं, मतलब ये चिकन के छोटे छोटे लड्डू से हैं, ये ऐड करने हैं। और बाकी मटेरियल भी भाभी ने रेडी करके रखा हुआ था। इनमें गाजरें हैं, किशमिश है और गोल्डन किया हुआ प्याज है, तैयार लड़ाकियाँ तैयारियाँ, हरिया मिर्चा। हमने भाभी को कहा था कि दूसरे आइटम में ना जस्ट आपने एक स्वीट डिश ही बनानी है, इसके अलावा कुछ भी नहीं बनाना। लेकिन भाभी ने फिर भी काफ़ी चीज़ें बनाई हुई थी। तो स्ट्रॉबेरी का जूस साथ बनाना था। अभी वैसे टाइम था, सवा छः हो रहे थे, लेकिन अब साढ़े छः अजान होती है लाहौर में। ਹਰ ਸਿਟੀ ਦਾ ਨਾ ਡਿਫਰੈਂਟ ਡਿਫਰੈਂਟ ਟਾਈਮਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ 25 ਮਿੰਟ ਤੇ ਕਿਤੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਅਜ਼ਾਨ, ਕਿਤੇ 20 ਤੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਕਿਤੇ ਸਾਢੇ ਛੇ ਹੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। चोट वाले हाथ से ना बर्फ़ उठा रही थी, लेकिन मुझसे उठाई नहीं गई। तो ये मैं ऊपर वाले पोर्शन से ना बर्फ़ लेने आई हूँ, ज़ाहिद भाई वाले पोर्शन से ना। तो अज़का भाभी तो बर्फ़ जमाती हैं, वो ठंडा पानी यूज़ करते हैं। और वैसे भी अब ना अफ्तारी के बाद ठंडे पानी को दिल कर रहा होता है। स्टार्टिंग में इतना नहीं था फील होता, ताज़ा पानी चल जाता था, लेकिन अब थोड़ी सी तलब होती है कि ठंडा पानी हो। अच्छा, ईद का क्या सीन है, कल ईद हो रही है या नहीं, कमेंट बॉक्स में मुझे बताना। तो कुछ लोग कह रहे हैं कि सऊदीया के साथ ही इस दफ़ा ईद होगी और कल का है कि कल शायद ईद हो जाए। तो अगर तीस रोज़े हुए तो फिर हमारी परसों ईद होगी।
ਕਿਉਂਕਿ ਅਕਸਰ ਤਾਂ ਇਹ ਇੱਕ ਰੋਜ਼ਾ ਖਾ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਹੁਣ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੀ ਬਣਦਾ। तो अभी स्ट्रॉबेरी के अंदर भाभी चीनी ऐड कर रही हैं, थोड़ा सा काला नमक ऐड करेंगे, थोड़ा सा सफ़ेद नमक ऐड करेंगे, तो फिर इसको ब्लेंड कर लेंगे। अच्छा, कुछ लोग होते हैं ना, ये स्ट्रॉबेरी का जो जूस होता है ना वो स्टेन करते हैं, बीज होते हैं ना हल्के हल्के, तो अगर थोड़ी देर पानी पड़ा रहे ना बीज नीचे बैठ जाते हैं, तो स्टेन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। शामू काका आदत तो मजबूर ਬਲੈਂਡਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣ ਕੇ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਬਲੈਂਡ ਕਰਨਾ। तो भाभी कह रही थी ਪੁੱਤਰ ਤੂੰ ਹਜੇ ਜਾ, ਅਗਲੀ ਵਾਰੀ ਬਲੈਂਡ ਕਰ ਲਈ, ਟਾਈਮ ਘੱਟ ਆ। तो जूस हमारा आलमोस्ट रेडी हो चुका है। ਅੱਛਾ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਲਾਈਕ ਤੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਹਿਣ ਦਾ ਭੁੱਲ ਗਈ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਪਦੇ ਆਪ ਕੀਤਾ ਹੋਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਕੁਛ ਆਡੀਅੰਸ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਦੁਖਦੇ ਆ ਆਪਦੇ ਆਪ ਅਗਰ ਕਰਨ। जब मैं रिमाइंड करवाती हूँ ना, फिर फटाफट से कर देते हैं कि प्यारे अस्मा ओ सॉरी हमें भूल गया था। जितनी भी ऑडियंस है माशाल्लाह से बहुत सपोर्टिव है, हर जगह ही मुझे सपोर्ट करती हैं जैसे मैं बोलती हूँ, तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है। बहुत सारी मेरी ऐसी बहनें भी हैं जो शुरू से मुझे देखती हैं और अब तक देख रही हैं, अब तक मुझे बर्दाश्त कर रही हैं, और यही बात मुझे अच्छी लगती है ਕਿ ਮੇਰੀਆਂ ਪੁੱਠੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਵੀ ਸੁਣ ਲੈਂਦੀਆਂ ਬੇਚਾਰੀਆਂ, ਇੱਕ ਕੰਨ ਤੋਂ ਸੁਣ ਕੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਦੂਸਰੇ ਚੋਂ ਕੱਢ ਦਿੰਦੀਆਂ, लेकिन फिर भी खुशी खुशी और शौक़ से मेरे व्लॉग्स देखती हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि मैं ना बहुत ज़्यादा रियल हूँ, फेक नहीं हूँ, प्रिटेंड नहीं करती, ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ओवर एक्टिंग या ओवर बोल जानी है, तभी तो मेरी ऑडियंस माशाल्लाह से अभी तक मेरे साथ इन टच में है। तो मैं खुद व्लॉगर हूँ ना, सोशल मीडिया पे हूँ, तो मैं ना दूसरे लोगों को भी देखती रहती हूँ जो अच्छी व्लॉगिंग करते हैं, और मुझे बहुत सारे लोगों से बहुत कुछ सीखने को मिलता है। कुछ लोग तो सिर्फ शो ऑफ ही करना आते हैं, और मैं अपने व्लॉग्स में मोस्टली पंजाबी ही बोलती हूँ, तो कुछ लोग आते हैं अपनी भड़ास निकालने, मुझे पेंडू भी कह देते हैं या कुछ नेगेटिव कमेंट भी करने आ जाते हैं, लेकिन मेरी प्यारी सी ऑडियंस जो शुरू से मुझे देख रही है वो खुद ही हेटर्स का ना मुंह बंद करवा देते हैं, मुझे कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। और रियल में मेरी आदत भी ऐसी नहीं है कि कोई मुझे नेगेटिव कह रहा है, कोई मुझसे इस तरह बात कर रहा है बुरे तरीके से, मैं उसको वैसे ही जवाब दूँ। मैं बस चुप हो जाती हूँ और उसको शो ये करवाती हूँ कि ਮੇਰੇ ਕੰਨ ਤੋਂ ਤਾਂ ਜੂੰ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਰੇਂਗਦੀ, ਬੋਲੀ ਜਾਓ ਜੋ ਕਰਨਾ ਤੇ ਕਰਦੇ ਰਹੋ। ਓਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਚ ਲਾਤਾ। अच्छा, भाभी ने ये फ्रूट चाट बनाई थी और मज़े की बात यह है कि फ्रूट चाट में उन्होंने सफ़ेद चने भी थोड़े से ऐड किए थे और ये चीज़ी कबाब थे, ये सबसे ज़्यादा मज़े के थे। इसके अलावा भाभी ने दही बड़े भी बनाए थे। ये स्टार्टर था, स्टार्टर मतलब अफ्तारी के फ़ौरन बाद ये चीज़ें थी, ये आइटम्स बनाए थे, साथ खजूरें वगैरह थी।
Good, good morning. Good, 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 good. क्या देख रही है? Good morning.
ਇੱਥੇ ਦੋਨੇ ਪਤੀਸੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਹੁਣ ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਕਾਰਟੂਨ ਵੇਖਣ ਡਿਆ। मैंने अंगूठे पे पट्टी बांधी हुई थी ना, तो मिन्हा बार बार देख रही थी और कह रही थी हाई हाई के आपको हाई हुई है। मैं कहा ਆਹੋ ਪੁੱਤਰ ਹਾਈ हुई है। अफ्तारी के बाद ना नमाज़ वगैरह अदा करने के बाद फिर भाभी ने खाना लगा दिया था। वैसे भूख बिल्कुल भी नहीं थी, तो भाभी कह रही थी अब मैंने बनाया है, ना ले जाओ अगर नहीं खाना तो। हमने कहा चलो थोड़ा सा ना हल्का फुल्का सा खा लेते हैं, क्योंकि बाकी चीज़ें बना ली थी ना, हमने कहा था कि कुछ भी नहीं बनाना, जस्ट खाना होगा ना बस वही खाएंगे। अफ्तार में आइटम ज़्यादा होना फिर खाने की तो बिल्कुल भी तलब नहीं रहती। अज़का भाभी की दफ़ा भी ऐसा हुआ था जब ज़ाहिद भाई ने iftar dawat की थी, तो तब भी हमने बाकी चीज़ें ही खा के पेट फुल कर लिया था, लेकिन उन्होंने सालन बनाया था, सालन रोटी का अरेंजमेंट था, तो फिर वो हमने सहरी टाइम ना उधर ही जाकर सहरी की थी।
सालन वैसे ही का वैसा ही पड़ा था। तो ये भाभी ने मीठे में बनाया था केक। अच्छा ये केक बना के ना ऊपर चॉकलेट की कोटिंग की है और फिर ऊपर नारियल की कोटिंग की है। तो ये बहुत मज़े का था और इसकी रेसिपी तो मैं भाभी से लाजमी पूछूंगी, फिर आप लोगों के साथ भी शेयर करूँगी। ये बहुत मज़े का था और जिनको नारियल पसंद है ना, नारियल लवर हैं तो कोकोनट लवर है मतलब, वो ये केक ना लाजमी ट्राई करना। मैं आप लोगों के साथ ना इसकी रेसिपी शेयर करूँगी, लेकिन ਹਜੇ नहीं, ਹਜੇ मेरे हाथ से ना ਸੱਟ लगी है, बाद च करांगे। साथ ही ये चॉकलेट सिरप भी उन्होंने तैयार किया था, ये केक के ऊपर डाल के खाना था, तो इससे इसका मज़ा ना दुबाला हो गया क्योंकि नारियल का फ्लेवर बीच में चॉकलेट का फ्लेवर बड़ा मज़ा आ रहा था। तो खा पी के फिर ਅਸੀਂ वापस आ गए, लेकिन भाभी ने कुछ केक और राइस भी साथ दे दिए थे। तो यही करते हैं आज का व्लॉग एंड। उम्मीद करती हूँ आज का व्लॉग भी आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर भी कर दिया करें, और जो नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। अल्लाह हाफिज़।